हेलो फ्रेंड्स, लास्ट टाइम जो हमने वीडियोस में पढ़ा था वो क्या था? दैट इज़ हमने इफ़ कंडीशंस कर दी और स्विच स्टेटमेंट कर कर देखा था। आज जो हम करेंगे वो क्या करेंगे? दैट इज़ loops करेंगे। आपको पता है C के अंदर कौन कौन से loops होते हैं? That is while loop, for loop और DO While Loop होता है। हमने इन चीज़ों को समझ तो लिया था लास्ट टाइम, यानी कि हमने जो थ्योरी वाली वीडियोस करी थी उसके अंदर while loop का सिंटेक्स, forloop का सिंटेक्स और डू वाइल का सिंटेक्स चेक किया था। आज जो हम करेंगे इन सारे loops के प्रोग्राम्स कर कर देखेंगे। आज जो हम प्रोग्राम बनाएंगे, सबसे पहला प्रोग्राम कौन सा होगा? Write a program to calculate sum of digits using while loop. That means हम एक नंबर इनपुट कराएंगे, सपोज ए के अंदर हम नंबर इनपुट कराएंगे 153 और इसका हमें सम निकालना होगा। दैट मीन्स इस पूरे नंबर का जो डिजिट, डिजिट्स होंगे उनका टोटल करना होगा। That is 1 plus 5 plus 3। तो हमारे पास आउटपुट क्या आना चाहिए? That is 6 plus 3, that is 9 आ जाना चाहिए। फिर हमें क्या करना है? एक दूसरा प्रोग्राम बनाना है, write a program to reverse a number. Suppose हम ए के अंदर क्या करेंगे, 153 इनपुट कराएंगे, इसको हमें क्या करना है? रिवर्स करना है। तो रिवर्स क्या होगा इसका? दैट इज 351 करना है। फिर हमें क्या करना है? Write a program to calculate a factorial of a given number. That means हमें एक नंबर इनपुट कराना है और इसका फैक्टोरियल हमें कैलकुलेट करना है। ये तीन प्रोग्राम्स हम आज कर लेंगे और ये चौथा और पांचवा प्रोग्राम हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। चलिए तो हम अब देखते हैं सबसे पहले अपना प्रोग्राम। तो पहला प्रोग्राम हमारा क्या है? That is sum of digits हमें निकालना है यूजिंग while loop. तो हमने क्या करा, पहले अपनी दोनों हेडर फाइल्स को इंक्लूड कर लिया। तो हमारी दोनों हेडर फाइल्स कौन कौन सी हैं? That is S T D I O dot H और कोनियो डॉट एच। आपको पता है S T D I O dot H किसके लिए होती है? दैट इज प्रिंट एफ और स्कैन एफ फंक्शन के लिए यूज़ कर रहे हो। कोनियो डॉट एच आप किसके लिए यूज़ करते हो? That is C L R S है, एस सी आर और गेट सी एच के लिए यूज़ करते हो। चलिए ये तो हो गए बेसिक थिंग्स। अब हम आ जाते हैं अपने प्रोग्राम्स के अंदर। तो सबसे पहले हमने क्या करा, एक तीन न्यूमेरिक वेरिएबल्स लिए हैं। एक हमने लिया एन, एक हमने लिया सम और एक हमने लिया एम। फिर हमने क्या करा, स्क्रीन को क्लियर कर दिया। फिर हमने यूजर को मैसेज दिया कि वो एक नंबर एंटर करे और वो नंबर हमने किसके अंदर एंटर करा लिया, दैट इज एन वेरिएबल के अंदर। सपोज यूजर ने इनपुट करा था 153, तो एन की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज 153 हो गई। फिर हमारा while loop जो है वो कब तक चलेगा, जब तक एन की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 0 रहती है। फिर हमने लूप के अंदर क्या करा, m equals to n modulus 10। अगर हम लिखते हैं that is m equals to n की वैल्यू हमारी क्या है, दैट इज 153, और इसको हम डिवाइड करते हैं 10 से, दैट मीन्स इसका रिमाइंडर निकालना है 10 से, तो m की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर मैं 153 को 10 से डिवाइड करूं तो क्या होगा, दैट इज वन ज़ा टेन देन हमारे पास क्या बचा? फिफ्टी थ्री फाइव ज़ा दैट इज़ फिफ्टी और हमारे पास रिमाइंडर क्या बचा? थ्री तो अब हमारे पास एम की वैल्यू क्या हो गई? दैट इज़ थ्री हो गई। हमने क्या कर दिया? एम की वैल्यू हमारी थ्री हो गई। फिर हमने लिखा sum equals to sum plus m तो सम की इनिशियल वैल्यू क्या थी? दैट इज़ ज़ीरो थी। अब सम की वैल्यू क्या हो जाएगी? That is zero plus three तो सम की वैल्यू हो गई थ्री देन हमने क्या लिखा? N equals to n divided by ten तो इसका फॉरवर्ड स्लैश से आप क्या निकालते हो? क्वोशेंट तो हमारा क्वोशेंट क्या आ रहा है? दैट इज़ फिफ्टीन तो हमारी एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? दैट इज़ फिफ्टीन हो गई। वापस वो ऊपर गए चेक करा एन की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है कंडीशन क्या है? ट्रू है। अगेन जब कंडीशन ट्रू होगी तो क्या हो जाएगा? आपका लूप स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होंगे। देन आपने क्या लिखा? M equals to that is fifteen modulus ten तो अब एम की वैल्यू क्या हो जाएगी? दैट इज़ अगर मैं फिफ्टीन को टेन से डिवाइड करूँगा, अगर मैं फिफ्टीन को टेन से डिवाइड करता हूँ तो वन सा टेन तो हमारे पास रिमाइंडर क्या निकल के आएगा? दैट इज़ फाइव तो एम की वैल्यू क्या हो गई? दैट इज़ फाइव हो गई। हमारी एम की वैल्यू क्या हो गई? दैट इज़ फाइव हो गई। Then sum equals to sum plus m sum की वैल्यू क्या थी? दैट इज़ थ्री थी। देन थ्री प्लस फाइव तो सम की वैल्यू क्या हो गई? दैट इज़ एट हो गई। N equals to n mod divided by ten अगर हम देखें तो क्या निकल कर आ रही है? दैट इज़ वन निकल कर आ रही है। तो एन की वैल्यू क्या हो गई? दैट इज़ वन अभी कंडीशन क्या है? ग्रेटर देन टेन है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है। कंडीशन ट्रू है तो अगेन वो लूप में जाएगा। अगर आप मॉडुलस निकालूँगा तो क्या निकल के आएगा? That is one then sum की वैल्यू सम की वैल्यू क्या हो जाएगी? That is eight plus one that is eight plus one that is nine हो गई। और अब ये जो होगी वैल्यू लेस देन ज़ीरो रह जाएगी दैट मीन ज़ीरो हो जाएगी ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं होगी। तो अब हमारे पास वापस लूप में जाएगा, अब एन की वैल्यू क्या है? ग्रेटर देन ज़ीरो है कंडीशन false हो गई तो ये लूप एग्जीक्यूट होना बंद हो जाएगा। हमने क्या करा उसके बाद? सम की वैल्यू प्रिंट करा दी। अब सम की वैल्यू हमारी क्या आ रही है? दैट इज़ नाइन आ रही है। सम की वैल्यू क्या आ गई? दैट इज़ नाइन तो उसने क्या प्रिंट कर दिया? दैट इज़ नाइन तो हम अगर चेक करें तो that is one plus five that is six six plus three that is nine चलिए इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर कर देख लेते हैं। प्रोग्राम ओपन कर लेते हैं। हमारा ये डे इलेवन का फ़र्स्ट प्रोग्राम है। तो मैं यहाँ पे स्क्रीन क्लियर कर लेता हूँ। फाइव प्रेस करके अपनी विंडो को मैक्सिमाइज कर लेता हूँ और इसको रन करते हैं। अगर मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे वन फाइव थ्री तो हमारे पास क्या आ गया? That is nine that is sum of digits आ गया। अगर मैं यहाँ इनपुट करता हूँ फोर फाइव थ्री तो हमारे पास क्या आना चाहिए? दैट इज़ ट्वेल्व तो हमारा आउटपुट ट्वेल्व आ गया। ये प्रोग्राम तो आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब अपना नेक्स्ट प्रोग्राम देखते हैं। उसके लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा? अपनी स्लाइड्स पर। नेक्स्ट प्रोग्राम हमारा क्या था? अपने नंबर को जो था, जो भी हम नंबर इनपुट कराएँगे, उसका हमें क्या करना है? रिवर्स करना है। सपोज अगर हम नंबर इनपुट कराते अगेन अगर हम नंबर इनपुट कराते हैं that is one five one five three, तो इसका उल्टा क्या होएगा, दैट इज थ्री फाइव वन हो जाना चाहिए। तो हमने क्या करा, अपने हेडर फाइल्स इंक्लूड करी और हमने वेरिएबल्स लिया, दैट इज एन वेरिएबल लिया, एक रिवर्स वेरिएबल लिया और एक हमने रिमाइंडर वेरिएबल लिया। फिर हमने क्या करा, और रिवर्स की हमारी इनिशियल वैल्यू क्या है, दैट इज जीरो है। फिर हमने क्या करा, यूजर को एक मैसेज दिया कि एक नंबर एंटर करे, और हमने वो वैल्यू जो है किसके अंदर इनपुट करा लिया, दैट इज एन वेरिएबल के अंदर। सपोज यूजर ने इनपुट कराया था अगेन वन फाइव थ्री इनपुट कराया था, क्या इनपुट करा लिया, वन फाइव थ्री इनपुट कर लिया। फिर ये लूप अब कब तक चलेगा, जब तक एन की value not equals to zero, जब तक एन की वैल्यू क्या नहीं हो जाती, जीरो नहीं हो जाती। देन हमने क्या लिया, remainder equals to n modulus ten. तो हमारे पास रिमाइंडर की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर हम, अ, दैट इज एन की वैल्यू क्या है वन फाइव थ्री, और अगर हम इसको टेन से डिवाइड करें तो क्या होगा, दैट इज वन सा वन सा टेन, और यहाँ कितना बचा फिफ्टी थ्री, फाइव सा वन और फाइव फिफ्टी, और हमारे पास क्या बचेगा, दैट इज थ्री रिमाइंडर। तो यहाँ वैल्यू क्या हो गई, दैट इज थ्री हो गई रिमाइंडर की। Reverse equals to reverse multiply by ten, reverse की वैल्यू क्या है, दैट इज जीरो है। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूं zero multiply by ten plus remainder, तो zero multiply by ten equals to zero plus three, तो रिवर्स की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज थ्री हो गई। N divided by equals to ten, that means ये स्टेटमेंट आप ऐसे भी लिख सकते थे, n equals to n divided by ten, या फिर आप यहाँ पे लिख रहा हूँ n divided by equals to ten, तो ये दोनों सेम है, आप दोनों में से कोई भी लिख सकते थे। तो ये आपका क्या निकालता है, क्वोशेंट निकालता है, दैट इज क्वोशेंट आ गया आपके पास। एन की वैल्यू क्या हो गई, फिफ्टीन हो गई। वापस ऊपर गए, नॉट इक्वल्स टू जीरो है, कंडीशन ट्रू है। तो अब आप क्या करेंगे, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय टेन, तो हमारे पास क्या है कि यहाँ वन आ गया और हमारे पास रिमाइंडर क्या आ गया, दैट इज फाइव आ गया। रिमाइंडर की वैल्यू क्या है, दैट इज फाइव है। अब हम क्या कर रहे हैं, that is reverse equals to reverse multiply by ten plus remainder. तो हमारी रिवर्स की वैल्यू क्या है, that is three multiply by ten plus five. तो थ्री मल्टीप्लाई बाय टेन क्या हो गया, that is thirty plus five equals to क्या हो गया, थर्टी फाइव हो गया। N divided by equals to ten, तो अब एन की वैल्यू क्या हो गई, यहाँ पर एन की वैल्यू फिफ्टीन हो गई थी और यहाँ पर एन की वैल्यू क्या हो गई, वन हो गई। ऊपर जाते नॉट इक्वल्स टू जीरो है, अभी तक नॉट इक्वल्स टू जीरो ही है क्योंकि अभी एन की वैल्यू क्या है, वन है। अगर अब मैं रिमाइंडर निकालूंगा तो मेरा रिमाइंडर क्या निकल कर आएगा, दैट इज वन निकल कर आएगा। अगर यहाँ पर क्या निकल कर आएगा, दैट इज रिमाइंडर की वैल्यू वन। तो अब क्या होएगा, दैट इज थर्टी फाइव Thirty five multiply by ten plus one. अगर मैं थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई बाय टेन करूं तो क्या आ रहा है, दैट इज थ्री फिफ्टी प्लस वन, तो क्या हो गया हमारे पास थ्री फिफ्टी वन हो गया। तो रिवर्स की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज थ्री फिफ्टी वन हो गई। अब क्या होगा, n divided by equals to ten, तो कंडीशन क्या होगी, वो लेस देन जीरो हो जाएगी, दैट मीन्स जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो गया, अब condition false हो गई। तो आप बाहर निकल कर आ गए, बाहर निकलने के बाद आपने क्या करा, reverse number equals to percent D और रिवर्स की वैल्यू, रिवर्स की आपकी वैल्यू क्या है, दैट इज थ्री फिफ्टी वन है। तो अगर आप वन फाइव थ्री को उल्टा करते हो तो आपके पास क्या आता है, थ्री फाइव वन। क्लियर हो गया ये आपको। चलिए इसको एग्जीक्यूट कर कर देख लेते हैं। एफ थ्री टैब, अगर इस प्रोग्राम को मैं लिखता हूँ वन फाइव थ्री पहले लिख देता हूँ, दैट इज ये आ गया। अगर मैं कोई और नंबर लेता हूँ दैट इज सिक्स सेवन टू, तो टू सेवन सिक्स आ जाएगा। ये प्रोग्राम आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अपना नेक्स्ट प्रोग्राम देखते हैं। उसके लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, अपनी स्लाइड्स पर। तो हमारा नेक्स्ट प्रोग्राम कौन सा है कि हमें एक प्रोग्राम लिखना है जो कि क्या करेगा, जो हम नंबर इनपुट कराएंगे उसका फैक्टोरियल कैलकुलेट करेगा। इसके लिए हमने क्या करा है, एक वेरिएबल लिया दैट इज कॉल्ड आई, एक वेरिएबल लिया फैक्ट और एक वेरिएबल लिया नंबर। तो हमने क्या करा है, और फैक्ट की वैल्यू हमने इनिशियल वैल्यू क्या रखी है, दैट इज वन। हमने लिखा है एंटर एंटर अ नंबर, एक यूजर को मैसेज दिया कि एक नंबर इनपुट कराए और जो वैल्यू है वो हमने किसके अंदर इनपुट कराई, दैट इज नंबर के अंदर। सपोज यूजर ने इनपुट करा फाइव, तो हमने लूप चलाया वन से लेके less than equals to number, that means five तक चलेगा, और आई की वैल्यू हमने क्या कराई है, that is plus plus, that means एक का इंक्रीमेंट होगा। Fact equals to fact multiply by I. तो सबसे पहले आई की वैल्यू क्या होगी, दैट इज वन होगी, और ये आपका लूप कहां तक चलेगा, दैट इज फाइव तक चलेगा। तो हमने क्या, जैसे ही वन होगी तो इसके अंदर गया होगा, फैक्ट की वैल्यू क्या है, that is fact multiply by I. तो फैक्ट की वैल्यू क्या है, दैट इज वन है, तो one multiply by one equals to आपके पास क्या हो गया, वन हो गया। देन वापस वो ऊपर गया, आई की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज आई की वैल्यू टू हो गई। फिर आपने क्या करा, यहां पर आ गए fact equals to fact multiply by I, fact की वैल्यू क्या है वन, देन आई की वैल्यू क्या है दैट इज टू, तो आपके पास क्या हो गया, दैट इज आउटपुट टू हो गया। देन ऊपर गया, आई की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज थ्री हो गई। आई की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, दैट इज थ्री हो गई।
देन हमारे पास क्या कैलकुलेट होगा, that is fact equals to fact multiply by I. Fact की वैल्यू अभी क्या है, टू है, that is two multiply by three. तो हमारे पास आउटपुट क्या हो गया, दैट इज फैक्ट की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज सिक्स हो गई। अगेन वापस ऊपर गया, आई की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज फोर हो गई। अब हमने क्या लिखा, that is fact equals to fact multiply by I. तो दैट इज फैक्ट की वैल्यू क्या है हमारी सिक्स है और आई की वैल्यू क्या है, दैट इज फोर है। तो हमारे पास आउटपुट क्या हो गया, दैट इज फैक्ट की वैल्यू क्या हो गई, ट्वेंटी फोर हो गई। वापस ऊपर गया, अब आई की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज फाइव हो गई। Then fact equals to fact multiply by I. Fact की वैल्यू क्या थी, that is twenty four multiply by five. अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे आपके पास क्या आउटपुट आ रहा है, दैट इज ट्वेंटी। अब आई की वैल्यू क्या हो गई, दैट इज सिक्स हो गई। वापस ऊपर लूप में गया, जब उसने चेक करा तो ये कंडीशन क्या हो गई, अब जैसी कंडीशन सिक्स हुई तो ये false हो गई। दैट मीन्स नंबर कब तक चलना था, जब तक नंबर की वैल्यू क्या थी, लेस देन इक्वल्स टू फाइव थी। आई की वैल्यू कब तक चलेगी, जब तक नंबर की वैल्यू वो नंबर की वैल्यू के इक्विवेलेंट या उसके बराबर नहीं हो जाता। तो नंबर की वैल्यू क्या थी, फाइव थी। अब आई की वैल्यू सिक्स हो गई थी तो ये लूप से बाहर आ गया। तो हमारे पास फैक्ट की वैल्यू क्या आ गई, दैट इज वन ट्वेंटी आ गई। तो हमने क्या करा, print F factorial of percent D, that means यहाँ पर किससे रिप्लेस हो जाएगा, नंबर से। तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव इज परसेंट डी, ये किससे रिप्लेस हो जाएगा परसेंट डी, फैक्ट से। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, दैट इज वन ट्वेंटी। तो आपके पास आउटपुट क्या आ जाएगा, फैक्टोरियल ऑफ फाइव इज वन ट्वेंटी। चलिए इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। ऑल्ट एंटर करता हूँ, एफ थ्री टैब डी इलेवन का थर्ड प्रोग्राम एफ फाइव, इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो स्क्रीन क्लियर कर लेता हूँ क्योंकि लास्ट टाइम भी हमारा आउटपुट वहाँ पे दिख रहा था। और यहाँ पर रिटर्न की जगह मैं क्या कर देता हूँ, गेट सी एच कर देता हूँ। मुझे रिटर्न नहीं चाहिए था क्योंकि मैं यूजर स्क्रीन स्टॉप करना चाहता हूँ। गेट सी एच और इसको एग्जीक्यूट करते हैं। मैं यहाँ फाइव देता हूँ तो आपके पास क्या आ गया, the factorial of five is one twenty. अगर आप चाहते हो, जैसे मैं अभी आपको प्रोसेस करता हुआ दिखा रहा था, आपको ये भी प्रोसेस करता हुआ दिखाया कि कैसे कैसे प्रोसेस हो रहा था, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, print F back slash N, new line पे चला गया हर बार, percent D back slash T percent D comma I की वैल्यू प्रिंट करे और किसकी वैल्यू प्रिंट करे, फैक्ट की वैल्यू प्रिंट करता रहे। अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो बिल्कुल आपको एज इट इज समझाएगा जैसे कि मैंने आपको स्लाइड पे समझाया था। देखिए जब वन की वैल्यू थी तो क्या आ रहा था, वन। जब आई की वैल्यू टू हुई तो फैक्ट की वैल्यू क्या हो गई थी, टू हो गई थी। जब आई की वैल्यू थ्री हुई थी तो फैक्ट की वैल्यू क्या हो गई थी, सिक्स हो गई थी। जब आई की वैल्यू फोर हुई थी तो फैक्ट की वैल्यू कितनी हो गई थी, ट्वेंटी फोर हो गई थी। जब आई की वैल्यू फाइव हुई थी तो फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी हो गई थी, वन ट्वेंटी हो गई थी। वो आपका आउटपुट आ गया। उम्मीद करता हूँ ये प्रोग्राम आपको क्लियर हो गया होगा।
चलिए अपनी स्लाइड्स पर चलते हैं। तो आज जो मैंने आपको बोला था कि मैं आज तीन प्रोग्राम कराऊंगा और आपके जो बचे हुए प्रोग्राम्स हैं, दैट मीन्स रिमेनिंग आपके टू प्रोग्राम्स कौन कौन से बचते हैं, दैट इज हमारे write a number to check, write a program to check the number is a palindrome number और एक फिबोनाची सीरीज। ये दोनों प्रोग्राम्स मैं आपको कल की वीडियो जो होगी, दैट मीन्स नेक्स्ट वीडियो जो आपकी है कल जो मैं आपको पोस्ट करूंगा उसमें बनाऊंगा। उम्मीद करता हूँ आज के जो प्रोग्राम्स हैं आपको वो क्लियर हो गए होंगे। अगर इसके अंदर भी कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने की और आपके डाउट्स को क्लियर करने की। Thank you.